हेलो दोस्तों दोस्तों कस्टम यूआरएल के बारे में तो आप जान गए होंगे कि ये क्या है और इसे कैसे अपने चैनल के लिए एनेबल किया जाता है। अगर अभी तक आप इसके बारे में नहीं जानते तो आप हमारा ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें हमने डिटेल में बताया है कि ये क्या है और इसे कैसे अपने चैनल के लिए एनेबल किया जाता है। अब दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए बताने वाला हूँ कि इसे रिमूव कैसे किया जाता है या चेंज कैसे किया जाता है और चेंज करने की इसकी क्या टर्म कंडीशन है वो भी मैं आपके लिए इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। आप चाहें तो ये वर्क अपने कंप्यूटर से भी कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रखा है और यहाँ पर यूट्यूब भी ओपन कर रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे चैनल का जो आइकॉन है, मैं इस पर क्लिक करूँगा और नीचे स्क्रॉल करना है आपको और ढूंढना है आपको सेटिंग ऑप्शन। तो नीचे स्क्रॉल करिए और सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अब दोस्तों सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे नेक्स्ट पेज पर, जो कि हम क्लासिक स्टूडियो में जब गए थे पिछली वीडियो में आपने देखा होगा, तो इस पेज पर हम रिडायरेक्ट हुए थे क्लासिक स्टूडियो के द्वारा, मगर सेटिंग के ऑप्शन के द्वारा बीटा स्टूडियो के द्वारा भी आप इस पेज पर ये सेटिंग ऑप्शन के द्वारा जा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे स्क्रॉल करने पर व्यू एडवांस सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर हम क्लिक करेंगे और नीचे अब आपको स्क्रॉल करना है और कस्टम यूआरएल का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर शो हो रहा होगा और यहाँ पर हमने जो कस्टम यूआरएल एनेबल कर रखा है, लिया हुआ है, तो वो यहाँ पर शो हो रहा है। अब दोस्तों इसकी जो टर्म कंडीशन है वो हमने यहाँ पर हेयर के ऑप्शन के द्वारा देखी थी, तो अभी भी आपके लिए हेयर के ऑप्शन पर ही क्लिक करना है और get a custom channel URL जो कि टर्म कंडीशन है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और इसे रिमूव करने के लिए या चेंज करने के लिए आपको लास्ट में यानी नीचे सबसे लास्ट में आपके लिए स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर हम स्क्रॉल करते हैं और आप देख सकते हैं रिमूव कस्टम यूआरएल का ऑप्शन जो शो रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे और इसकी जो रिमूव करने की या चेंज करने की जो टर्म कंडीशन है वो इसके अंदर शो होगी। तो आप देख सकते हैं इस पर हमने क्लिक किया और यहाँ शो हो रहा है you can remove a custom URL for your channel up to three time, यानी एक साल में आप तीन बार कस्टम यूआरएल अपना चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम ये जो अबाउट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर करेंगे हम क्लिक और क्लिक करने पर आप पहुँचेंगे नेक्स्ट पेज पर और यहाँ पर आने के बाद हम इसे करते हैं स्क्रॉल और नीचे हमारा कस्टम यूआरएल शो हो रहा है। आपका भी इस तरह शो हो रहा होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉर्नर में पेन का ऑप्शन जो आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे और अब आपके यूआरएल के सामने जो क्रॉस का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करने पर हमारा कस्टम यूआरएल जो है रिमूव हो जाएगा। ये देखिए हम इस पर करते हैं क्लिक और कंटिन्यू का ऑप्शन जो है इस पर प्रेस करने पर हमारा ये जो कस्टम यूआरएल है रिमूव हो जाएगा। अब दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है ये शो कर रहा है कि अगर आपने ये रिमूव किया तो आपने जहाँ जहाँ कस्टम यूआरएल का यूज़ किया है व्यूअर को विजिट करने के लिए आपके चैनल पे आने के लिए, तो वो आपका वर्क नहीं करेगा और उस कस्टम यूआरएल के थ्रू आपके चैनल पर कोई भी व्यूअर नहीं आएगा। अगर आपके लिए ये रिमूव करना है तो आप कर सकते हैं, मगर उसके द्वारा आपका कोई भी व्यूअर आपके चैनल पर नहीं आएगा। जो आपका डिफ़ॉल्ट यूआरएल था वही आपका वर्क करेगा और उसके द्वारा आपके चैनल पर व्यूअर्स आते रहेंगे। मगर दोस्तों अब आपको ये कैसे चेंज करना है, तो दोस्तों यहाँ पर आप इसे रिमूव करने के बाद आपने जो स्टार्ट में आपका चैनल किस तरह से, सॉरी आपका कस्टम यूआरएल आपने किस तरह से क्रिएट किया था, जिस तरह से आपने नया बनाया था, उसी तरह से आप ये दूसरा यूआरएल क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप एक साल में तीन बार अपना कस्टम यूआरएल चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपके लिए ये समझ आ गया होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, बाय।